आप कहीं पे काम कर रहे हो तो आपको पर डे के हिसाब से पेमेंट मिलेगी, तो जितने दिन काम करोगे उतने दिन पेमेंट मिलेगी। तो अगर आपका डेज बढ़ रहा है तो पेमेंट भी बढ़ेगा, और डेज कम हो रहा है तो पेमेंट भी कम होगा। क्लियर? यहाँ कि वन वन जीरो रुपीज में कितने दिन काम भाई? छह दिन। क्लियर? कितने रुपए हैं? फोर सिक्स टू फाइव। तो एक यूनिट की जब वैल्यू निकल गई तो इसके लिए six by one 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 zero into four six two five, इसी को कैलकुलेट करना है अपने को। नाइन टू फाइव बाई सैंतीस, सैंतीस दूनी चौरासी, कितना हो गया आपका? छः दो आठ, सॉरी सैंतीस दूनी चौहत्तर, और आपका चौहत्तर चला गया, बचा कितना? वन एट फाइव, सैंतीस पंजे एक सौ पचासी, यानी कितना आ गया? पच्चीस दिन। Good morning to all of you. आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं जितेश आप सब लोग का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel adhyan campus पे। आज की क्लास आपके लिए बड़ी ही इंपॉर्टेंट होने वाली थी। इस क्लास में हम लोग करेंगे UNITARY method. UNITARY method का मतलब क्या होता है? एक यूनिट की वैल्यू निकालना। क्लियर? इसका यूज हर चैप्टर में आता है, चाहे आप रेशियो पढ़ें, चाहे आप परसेंटेज पढ़ें, चाहे आप प्रॉफिट लॉस पढ़ें। जैसा कि इस बेसिक क्लास का हमारा पर्पज ही है कि आपके ग्राउंड को तैयार करना। एक बार आपका ग्राउंड तैयार हो जाएगा फिर हमें डेफिनेटली चैप्टर को करने में मजा आएगा। क्लियर? तो UNITARY method को कैसे यूज करते हैं, क्या होता है UNITARY method, इस तरह की बड़ी सारी चीजें हम लोग देखेंगे। मेरी पूरी कोशिश होगी कि आपको मैं इसका कॉन्सेप्ट समझा सकूं। जो लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक जरूर करें। अभी आने वाले टाइम में आपको बड़ी बड़ी छोटी छोटी चीजें आपको सिखाने वाला मैं हूं। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज की क्लास। देखिए, अगर मैं बात करूं जो UNITARY method की, तो UNITARY method का मतलब क्या होता है? एक यूनिट की वैल्यू फाइंड आउट करना। जैसे इससे पहले आपको दो चीजें मैं बताऊं, एक होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्या होता है भाई? Directly proportional. थोड़ा सा ये अटपटा लगेगा जो बच्चे का कहीं ना कहीं एकेडमिक अच्छा नहीं रहा होगा, बट मेरी पूरी कोशिश है कि चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड से हो, आपका कॉन्सेप्ट क्या किया जाए, क्लियर किया जाए। एक होता है डायरेक्टली, नाम से क्लियर हो रहा है कि डायरेक्ट, और एक होता है इनवर्सली। क्या होता है भाई? इनवर्सली। क्लियर? इनवर्सली का मतलब क्या होता है कि उल्टा। जैसे इसको मैं डेली लाइफ से आपसे एग्जांपल पूछूं, आप मार्केट में गए, चार पेन खरीदे, आपने पे किया मान लीजिए पचास रुपये, ठीक है, मार्केट में गए आप, कितने पेन परचेज किए, चार पेन, आपने पे कितना किया भाई, पचास रुपए। अगर ये आठ पेन खरीद के लाते, अभी मैं unitary method नहीं समझा रहा हूं, मैं आपको जस्ट समझा रहा हूं डायरेक्टली और इनवर्सली। अगर आप आठ पेन खरीद के लाते तो आपको पता है यार चार का डबल आठ हो रहा है, तो कहीं ना कहीं जो पैसे होते वो कितने हो जाते, सौ रुपये हो जाते। अगर मैं बोलता कि नहीं यार मुझे तो दो पेन ही चाहिए, तो आपको मैथ्स आए ना आए, मोटा दिमाग लगा के आप कह सकते हो कि यार चार पचास रुपए का तो दो मतलब आधा, यानी कितना चाहिए, पच्चीस रुपए। क्लियर? इस एग्जाम्पल में मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं मेरे भाई, कि यहां पे मैंने पेन को बढ़ाया तो यहां प्राइस भी बढ़ गया, यहां मैंने पेन को कम किया तो यहां प्राइस भी क्या हो गया, कम हो गया। इसका मतलब ये है कि अगर एक वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो दूसरी वैल्यू भी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। एक वैल्यू डिक्रीज हो रही है तो दूसरी वैल्यू भी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। यानी एक जैसा चल रहा है दूसरा ही वैसा चल रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, डायरेक्टली। क्लियर? यानी डायरेक्ट है एक दूसरे से, ठीक है। इनवर्सली का मतलब मैं आपको फिर एकदम बेसिक तरीके से, देसी तरीके से समझाता हूं। मान लीजिए कि आप घर पे चार आदमी लगाए काम के लिए और उन्होंने काम किया आठ दिन में। अब मान लीजिए आप चाहते हैं कि आपका काम जल्दी हो जाए, जल्दी हो जाए का मतलब दिन आप क्या चाहते हैं, कम करना। आप बताइए कि कहीं आपका घर बन रहा है और पता चला उसको बनने में एक साल लग रहा है, आप चाहते हैं नहीं यार छह महीने में बन जाए, तो आप क्या करेंगे, जो वर्किंग पर्सन है उनको क्या करेंगे, बढ़ा देंगे। जैसे अगर मैं चाहता हूं कि आठ दिन की जगह मेरा काम चार दिन में हो जाए, कितने दिन में हो जाए, चार दिन में, तो अगर मैं डेज को आधा करूंगा तो मैन को मुझे डबल करना पड़ेगा। इतनी बात आपके दिमाग में आ रही है कि आप चाहते हो कि आपका काम जल्दी हो तो कहीं ना कहीं वर्किंग पर्सन क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। इससे भी एग्जाम्पल और आसान लेते हैं। मान लीजिए आप घर से चले कहीं के लिए और आप लेट हो रहे होते हैं तो आप अपनी स्पीड को क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं। ये तो बात समझ में आ रही है, कहीं आपको जाना है और अगर आप लेट होते हैं तो नेचुरली आप अपनी स्पीड को क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं। यानी आपके पास अगर टाइम कम है तो आप अपनी स्पीड को क्या करते हैं भाई, बढ़ा देते हैं। क्लियर? ये डेली लाइफ में होता। और अगर आपके पास टाइम ज्यादा है तो आप अपने स्पीड को क्या करते हैं, कम करते हैं, एकदम नज़ारे देखते हुए जाते हैं। होता है ऐसा? तो आप देख रहे हैं जब टाइम कम है तो स्पीड ज़्यादा, और जब टाइम ज़्यादा है तो स्पीड कम, यानी एक वैल्यू कम हो रही है तो दूसरी वैल्यू ज़्यादा हो रही है, एक वैल्यू ज़्यादा हो रही है तो दूसरी वैल्यू कम हो रही है, यानी ये कैसा है आपका, इनवर्सली है। क्लियर? यानी दो तरह के तरीके होते हैं, एक डायरेक्टली और एक इनवर्सली। यहां तक सबको समझ में आई बात? तो एक लाइक तो बनता ही यार। अब है कि जो unitary method होता है वो हमेशा डायरेक्टली पे लगता है, इनवर्सली पे नहीं लगता है। क्लियर? जो unitary method होता है वो किस पे लगता है भाई, डायरेक्टली पे लगता है, इनवर्सली पे नहीं लगता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो आपको खुद क्वेश्चन को पढ़ के ये समझना होगा कि ये डायरेक्टली है या इनवर्सली है। जैसे चार पेन अगर मिल रहे हैं आठ रुपये में, तो एक पेन आप में से सबका आंसर आ जाएगा कि आठ बटे चार यानी कितने रुपये, दो रुपये। ये बात समझ में आ रही है? आठ बटे चार यानी कितना हो जाएगा, दो रुपये। मैं आपसे पूछूं छह पेन, तो आप कहोगे सर एक पेन दो रुपये में है तो छह पेन बारह रुपये में। क्लियर? इसी को बोला जाता है unitary method. यानी चार की जगह मैंने एक की वैल्यू निकाली, यानी यूनिट की वैल्यू निकाली, तो जब भी हमें एक पे आना होगा तो मैंने क्या किया, डिवाइड, और जब उससे आगे जाना होगा तो मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाई। तो unitary method is always applicable on directly proportional, क्योंकि आपके दिमाग में ये बात आनी चाहिए कि अगर मैं पेन को कम करूंगा तो प्राइस भी क्या होगा, कम होगा, और अगर मैं पेन को ज्यादा करूंगा तो प्राइस भी क्या होगा, ज्यादा होगा। इनवर्सली प्रोपोर्शनल पे नहीं लगाना है। जैसे मैं बोलूं कि आपके घर पे आठ आदमी काम पे लगे हैं और काम हो रहा है सोलह दिन में, तो जल्दीबाजी में ये आंसर मत कर देना कि सर एक आदमी काम को सोलह बटे आठ यानी दो दिन में करेगा। ठीक है, पहले दिमाग में आपका आंसर यही आता है कि आठ आदमी सोलह दिन में तो एक आदमी दो दिन में। ये हंड्रेड परसेंट क्या है, गलत है, क्योंकि भाई ये सुपरमैन नहीं है। आपको भी पता होना चाहिए कि अगर आप मैन को कम करेंगे तो डेज क्या होगा, ज्यादा होगा। क्लियर? तो I hope आपको unitary method होता क्या है और कहाँ यूज होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। पांच दस मिनट का दो चार क्वेश्चन करते हैं और कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए। जैसे आपके स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा होगा छपा हुआ, करा a worker is paid one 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 zero for six days, यानी एक बंदे को ग्यारह सौ दस रुपए दिए जा रहे हैं छह दिन के लिए। करा if his total wages during a month are four six two five, how many days did he work. अब समझिए कह रहा है कि आप कहीं पे काम कर रहे हो तो आपको पर डे के हिसाब से पेमेंट मिलेगी, तो जितने दिन काम करोगे उतने दिन पेमेंट मिलेगी। तो अगर आपका डेज बढ़ रहा है तो पेमेंट भी बढ़ेगा और डेज कम हो रहा है तो पेमेंट भी कम होगा। क्लियर? यानी ये पता चल गया कि ये डायरेक्ट है। अब क्या पूछा गया देखना है, पैसे देके डेज पूछे गए हैं, पैसे देके डेज पूछे गए, तो पैसे को अपने साइड रखेंगे कि वन वन जीरो रुपीज में कितने दिन काम भाई, छह दिन। क्लियर? जो पूछा जाएगा उसको उधर ले जाना। तो एक रुपये में तो आप कहोगे कि सर इस वैल्यू से हम इस वैल्यू को क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। क्लियर? यानी इतने दिन। क्वेश्चन में कितने रुपए हैं, फोर सिक्स टू फाइव, तो एक यूनिट की जब वैल्यू निकल गई तो इसके लिए six by one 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 zero into four six two five, इसी को कैलकुलेट करना है अपने को। क्लियर है? क्योंकि आपसे ये रुपीज तो एक रुपीज ये नहीं छह से डिवाइड करोगे तो वो रुपीज आएगा, डेज नहीं आएगा। हमें क्या करना है, रुपीज से डेज की तरफ जाना, इसलिए ऐसा लिखा। अब इसको कट करते हैं, छह पांच एक छह छह अड़तालीस, छह से कट जाना है, छह कम छह पांच एक छह अट्ठे अड़तालीस, छह पंजे तीस, एक सौ पचासी। मन करे तो इसको काट दीजिए, थोड़ा सा छोटा हो जाए, पांच से काट दीजिए, पांच तीन पंद्रह, पांच सत्ते पैंतीस, पांच नौ पैंतालीस, एक दो, पांच दूनी दस और पचास पच्चीस, नाइन टू फाइव बाई सैंतीस, सैंतीस दूनी चौरासी, कितना हो गया आपका छह दो आठ, सॉरी सैंतीस दूनी चौहत्तर और आपका चौहत्तर चला गया, बचा कितना वन एट फाइव, सैंतीस पंजे एक सौ पचासी, यानी कितना आ गया पच्चीस दिन उसने काम किया होगा। क्लियर ये बात? ठीक है, चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। करा train cover a distance of 51 kilometre in 45 minutes, यानी एक ट्रेन है वो 51 किलोमीटर जाती है 45 मिनट्स में, यानी जितना टाइम उतना distance. How long will take to cover two to one kilometre. अब समझिए, ऑब्वियस सी बात है कि अगर आप एक घंटे चलेंगे तो कुछ डिस्टेंस जाएंगे, दो घंटे चलेंगे तो और ज्यादा जाएंगे, तीन घंटे चलेंगे तो और ज्यादा जाएंगे, आधे घंटे चलेंगे तो कम जाएंगे। तो क्या हो रहा है, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे डिस्टेंस बढ़ रहा है, जैसे जैसे टाइम कम हो रहा है वैसे वैसे डिस्टेंस भी कम हो रहा है। यानी ये क्लियर हो गया कि ये भी unitary method है। ठीक है, अब देखते हैं क्या पूछ रहा है, take to cover two to one, how long, यानी टाइम पूछ रहा है, तो जो पूछा जा रहा है उसको उधर रखेंगे, यानी 51 किलोमीटर जाने में 45 मिनट्स। क्लियर? तो हमसे टाइम पूछा गया इसलिए मैंने इधर डिस्टेंस को रखा, तो 1 किलोमीटर जाने में 45 बाई 51 मिनट। क्वेश्चन में कितना जाना है भाई, 2 टू 1 किलोमीटर, तो 2 टू 1 किलोमीटर जाने में 45 बाई 51 इंटू 2 टू 1। अब यहाँ पे एक छोटी सी बात हमें समझनी होगी, या लास्ट में इसको कर लेंगे कि ये जो टाइम आएगा वो किसमें आएगा भाई, मिनट्स में। इसको करते हैं कैलकुलेट। 3 से कट किया 15, 3 से कट किया 17, 17 एकम 17, 17 तिया इक्यावन, 15 और 13 को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आ जाएगा 195 मिनट्स। क्लियर? अभी आपको मैं टाइम में कन्वर्जन नहीं बता रहा हूं, ऐसे ही बता रहा हूं। 195 मिनट, आप सब लोगों को पता होगा कि 60 मिनट का मतलब 1 घंटा, तो छह तिरी अट्ठारह, यानी इसमें से 180 तो ऐसे ही चला गया और इधर कितना बच गया 15, यानी जो टाइम लगेगा वो लगेगा 3 आवर्स 15 मिनट्स। क्लियर? तो ये भी क्वेश्चन आपका किसका था, UNITARY method का था, और आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक तो बनता ही यार, इसके अलावा कमेंट करके भी बताएं कि आपको और किस टाइप के टॉपिक में प्रॉब्लम है जिनका मैं वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। 8 केजी शुगर जो है वो 260 रुपये में मिल रहा है। How much sugar can be bought for rupees eight seven, यानी फिर से क्वांटिटी, तो क्वांटिटी इधर रखी, इधर सारे क्वेश्चन मैंने उल्टे रखे हैं, सिंपल वाले नहीं रखे हैं, ध्यान रखना। तो मैं लिखूंगा कि यार रुपीज 260 में मिला मुझे 8 केजी, तो एक रुपये में आठ बटे दो सौ साठ, एट सेवन सेवन फाइव में तो मैं कहूंगा आठ बटे दो सौ साठ into eight seven seven point five. आप सब लोग को पता है कि भाई पॉइंट हटाना पड़ेगा, तो इसको लगा लीजिए एक जीरो। क्लियर? इससे कट कर लीजिए, 8 से कटना नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कैसे कर लेंगे इसको, थोड़ा सा और मैं लिखता हूँ मॉडिफाई करके। तो eight into eight seven seven five by twenty six into hundred लिख देता हूँ। 25 से इसको मैं काट देता हूँ, 25 चौके 100, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पाँच सात बारह एक सौ सत्ताईस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस, चार से इसको काट दिया दो, दो से काट दिया तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, नौ एक तेरह सत्ते इक्यानवे, यानी कितना केजी मिल जाएगा उसको भाई, सत्ताईस केजी। क्लियर? तो ये भी आपका unitary method का क्वेश्चन था। एक आध क्वेश्चन और देखते हैं। कह रहा है इफ 18 डॉलर्स कॉस्ट रुपीज 630, यानी 18 गुड़ियां जो है वो 630 रुपये में मिल रही हैं, तो 455 में कितने मिलेंगे? फिर से वही चीज कि रुपीज 630 में 8, तो रुपीज एक में उल्टा मत कर देना, आठ बटे छह सौ तीस, तो रुपीज फोर फाइव फाइव में, तो आठ बटे छह सौ तीस इंटू फोर फाइव फाइव, बस इसी को कैलकुलेट करते हैं, कुछ कटने वाला है। सात नवा तिरसठ, सात छक्के बयालीस, सात पंजे पैंतीस, पाँच तेरह, पाँच अट्ठारह। यहाँ पे जो वैल्यू आ रही है वो पॉइंट में आ रही है। अच्छा यहाँ पे 18 है, 18 डॉलर्स है, ठीक है ठीक है, अट्ठारह अट्ठारह, बस ठीक है। अट्ठारह से अट्ठारह कट गया, यानी कितनी हो जाएंगी उसको, तेरह गुड़ियां मिलेंगी। क्लियर? तो ये भी आपका एकदम unitary method का बेसिक सा क्वेश्चन था। तो ये छोटा सा सेशन था आपको ये समझाने के लिए कि कैसे unitary method को यूज करते हैं, कहाँ यूज करते हैं। अगर आपको क्लास पसंद आ रही हो तो प्लीज लाइक जरूर करें। Thank you.